हेलो दोस्तों कैसे हैं आप लोग मैं टार्गिट विथा लोग से वीके शुक्ला आपका स्वागत बंदन और अविनंदन करता हूं कल जो हम लोगों ने पढ़ा था आत्मरक्षा के अधिकार का प्रियूर उसको आज जो हम फिर से स्टार्ट करते हैं जहां तक कल हमने पढ़ आप चाहें तो नीची स्क्रॉल बार में जो डीटेल आ रही है उस डीटेल के वालो करते हुए आप एडमिशन प्रक्रिया पूरी कर सकते हैं एडमिशन हमारे यहां लिए सकते हैं तो आगे स्टार्ट करते हैं हम धारा 96 भीक है धारा 96 भीक है धारा 96den 106 तक जो है वह धारा 96 कहती है, धारा 96 कहती है, कि राइट आप private defense में की गई कोई बात अपराध नहीं है, यानि राइट आप private defense में कोई बात अपराध नहीं होती है, नेक्स्ट देखते हैं, धारा 97 धारा संतानवे कहती है कि यदि धारा संतानवे कहती है कि सरीर की आत्मुरक्षा में की गई बात अपराध नहीं है दारा संतानवे कहती है कि यदि सरीर की आत्मुरक्षा में आपको इपराध कर देते हैं तो आपके द्वारा किया गया कारिवो जो है अपराध नहीं माना जाएगा ठीक है धारा अंठानवे कहता है कि पागल व्यक्ती के विरुद्ध अपराध पागल व्यक्ति के विरुद्ध आत्मरक्षा का अधिकार यदि या surprisedäl पूछा गया है कैसा question? कई बार पूछा गया है कि क्या पागल व्यक्ति के विरुद्ध भी आपको right-up private defense पितान किया गया है या right-up private defense दिया गया है तो मैं आपको बता दू कि पागल व्यक्ति के विरुद्ध भी राइट आप प्राइवेट डिफेंस का वही प्रियोग आप कर सकते हैं जो एक स्वस्त चित व्यक्ति के विरुद्ध आप राइट आप प्राइवेट डिफेंस का इस्तेमाल कर सकते हैं ठीक है? कैसे कर सकते हैं जो व्यक्ति आपको राइट आप प्राइवेट डिफेंस पागल व्यक्ति के विरुद्ध जो है वही आपको जो स्वस्त व्यक्ति के विरुद्ध है वही एक पागल व्यक्ति के विरुद्ध भी राइट आप प्राइवेट डिफेंस दिया गया है, ठीक है, धारा अंधान पागल व्यक्ति के विरुद्ध राइट आप प्राइवेट डिफेंस का इस्तिमाल कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं तो जी बिल्कुल राइट आप प्राइवेट डिफेंस का इस्तिमाल आप कर सकते हैं ठीक है धारा 99 ठीक है अब यहाँ पर धारा 98 के बाद हम धारा 99 देखत कि पागल व्यक्ति के विरुद्ध भी राइटा प्राइवेट डिफेंस वही है आपको जो एक स्वस्त व्यक्ति के विरुद्ध दिया गया है ठीक है धारा 99 अब देखते हैं धारा 99 धारा 99 यह कहती है कि किन परिस्थितियों में आपको राइटा प्रावेट डिफेंस नहीं मिलेगा किन परिस्थितियों में आत्मरक्षा का अधिकार आत्मरक्षा का अधिकार नहीं है तो कब नहीं है आत्मरक्षा का अधिकार कब आप नहीं प्रियोग कर सकते हैं आत्मरक्षा की अधिकार का प्रियोग कब नहीं कर सकते हैं तो जब कोई लोग सेवक लोग करतव के निर्वहन में कोई कारे कर रहा है तो उस समय आप अपने राइटा प्राइट डिफेंस या आत्मरक्षा या व्यक्तिगत प्रतिरक्षा के अधिकार का प्रियोग नहीं कर सकते हैं मैं एक्जामपल आपको दे रहा हूँ कि यदि कोई लोगसेवक के पास कोई वारंट दिया गया है कि किसी व्यक्ति को गिरफतार करके ले आने का और वो व्यक्ति वह लोगसेवक उस व्यक्ति को गिरफतार करके ले जा रहा है और उस समय आप उस व्यक्ति की मृत्यू कर दे प्राइबट डिफेंस कब मिलेगा कि जब अब को इस बात की आशंका हो कि लोग सेवक की द्वारा किये कि यह गया कारिक का परिणाम मृत्विया घ्भोर उपाती होगे जब कोई लोग सेवक लोग करतब के निर्वान में कोई कार्य कर रहा तो उस समय आप आत्मरक्षा के अधिकार के का प्रयोग नहीं कर सकते हैं लेकिन यदि उसके कारे से आपको इस बात किया शंका हो कि इस लोग सेवक का कारे मेरी मृत्विया घोरु पाती है तो वहां पर आपको आत्मरक्षा का अधिकार जो है अपने अपनर जीवित होड़त आए टेक निन्यान्बे के बाद हम देखते हैं धारा सौ धारा सौ कहती है कि किन परिस्थितियों में किन परिस्थितियों में सरीर की आत्मरक्षा में हमलावर की मृत्यू किया जा सकता है हमलावर की मृत्यू की जा सकती है तो कुल यहां पर छे परिस्थितियां दी गई है किन परिस्थितियों में सरीर की आत्मरक्षा में हमलावर की मृत्यू की जा सकती है तो पहली परिस्थिति हम बता रहे हैं आपको कि यदि हमलावर की जो हमलावर है उसके हमले का परिणाम कैसा है उसके हमले का परिणाम आपकी मृत्यू है यदि जो हमला किया जा रहा है आपकी सरीर पर उस हमले से कहीं न कहीं आपको यह इस बात किया शंका है कि जो हमला मेरे सरीर के उपर किया जा रहा है उस हमले का परिणाम मेरी मृत्यू होगी तो आप हमलावर की मृत्यू कर सकते हैं दूसरा है कि यदि उस हमले का परिणाम घोर उपाती है घोर उपाती यदि गंभीर प्रकिति की चोट है तो ऐसी परिष्थितियों में भी आप हमलावर की मृत्युकारित कर सकते हैं तीसरा है कि बलात संग करने के आसे से किया गया हमला यदि कोई बलात संग करने के आसे से कोई हमला करता है तो उस परिष्थितियों में भी आप हमलावर की मृत्युकारित कर सकते हैं चौथी condition है आपहरण या ब्यापहरण है या ब्यापहरण करने के आसे से किया गया हमला यह हम आपको डिटेल में बताएंगे आगे हैं आपहरण और ब्यापहरण किया गया हमला प्रकृति बिरुद्ध कामवाशना की पूर्ति के लिए किया गया हमला और आखरी है छट्वा जहां लोक सेवक की सहायता ना प्राप्त हो सके प्रकृति बिरुद्ध कामवाशना की पूर्ति के लिए कोई का हमला किया गया है तो उस परिस्थिति में आप हमलावर की मृत्यू कर सकते हैं और छट्वा है कि यदि आपको इस तरीके से कहीं पर हमला किया जा रहा है कि आपको यदि कहीं आईसी जगहर रख दिया गया कि आप लोक सेवक की सहायता नहीं प्राप्त कर सकते हैं नहीं पाएंगे तो ऐसी परिष्थितियों में भी क्या कंडिशन दी गई है यह ऐसी परिष्थिति में भी आप हमला बर की मृत्यू कर सकते हैं ठीक है नेक्स्ट देखते हैं हम दारा 101 दारा 101 कहती है मृत्यू से भिन मृत्यू से भिन कोई अन्य अपहानी करना यहीं मृत्यू के अलावा आप कोई अन्य अपहानी कोई अन्य नुक्षानी भी उस व्यक्ति को आप कर सकते हैं किस व्यक्ति को हमलावर को ठीक है धारा 101 धारा 102 प्रारंब और बने रहना प्रारंब और बने रहना प्रारंब और बना रहना ठीक है? means क्या है मतलब इसका? कि यदि आपके उपर कोई व्यक्ति हमला करता है तो राइट आप प्रार्वेट डिफेंस नहीं आप में रख्षा का अधिकार जो है वो कब प्रारंब होगा और कब तक बना रहेगा? तो कब प्रारंब होगा? जैसे ही आपके मन में इस बात की आशंका उत्पन होती है कि यदि मैंने इस व्यक्ति को नहीं मारा तो ये व्यक्ति मुझे मार देगा और कब तक बना रहता है? आप मर अख्षा का अधिकार जब तक ऐसी आशंका हमारे मन में बनी रहती है तब तक आप मर अख्षा का अधिकार हमारा एज इटिज जो है वो बना रहता है तो आप मर अख्षा का अधिकार क्या होता है? हमने आपको बता दिया कि आप मर अख्षा का अधिकार कप प्रारंब होता है? जब आपके मन में इस बात की आसंका हो जाए कि यदि मैंने हमलावर के मृत्यू नहीं कारित की तो वो मुझे मार देगा और कब तक बना रहता है जब तक ऐसा ऐसी आसंका आपके मन में बनी रहती है तब तक ये चीजें आपकी बनी रहेंगी ठीक है नेक्स देखते हैं धारा एक सो तीन ये कहती है संपत्ति की आत्मरक्षा में संपत्ति की सुरक्षा या आत्मरक्षा में हमला वर की मृत्यू कारित करना means धारा सौ में आपने पढ़ा कि सरीर की सुरक्षा में किन-किन परिस्थितियों में आप हमला वर की मृत्यू कारित कर सकते हैं और धारा एक सो तीन में दिया गया है कि संपत्ति की सुरक्षा में कब-कब आप हमला वर की मृत्यू कारित कर सकते हैं तो पहली condition दिया गया है इसमें लूट यदि आपकी संपत्ति पे हमला किया जाता है और उस हमले का उद्देश से आपकी संपत्ति को लूटना है तो ऐसी परस्थितियों में आप क्या कर सकते हैं हमला वर की मृत्युकारित कर सकते हैं ठीक है next है रात्रो ग्रिह भेदन रात्रो ग्रिह भेदन means रात को घर में प्रवेश करना means आधी रात को आप किसी व्यक्ति के घर में प्रवेश कर रहे हैं ठीक है आप किसी व्यक्ति के घर में प्रवेश करने का प्रयास कर रहे हैं तो वहां पर भी आपकी मृत्युकारित की जा सकत तीसरा है अगनी द्वारा रिष्टी मैं भी बता रहा हूँ आपको कि रिष्टी कौन सा अपराद होता है रिष्टी एक ऐसा अपराद है जिससे किसी भी संपत्ति के मूल्य को घटा देना या उस संपत्ति को ऐसी प्रस्तितियों में कर देना जिससे उसके मूल्य में कमी आ जाए या उसके मूल्य में हरास आ जाए ठीक है उसके मूल्य में कमी आ जाए जैसे कोई मूल्यवान उठी को उठाकर जल में फेक दीजे, नदी में फेक दीजे, तो क्या होगा उस संपत्ती के गीमत, खत्म हो गई, चौपाया जानवर है, गार है, बैल है, भैस है, बकरी है, आप उसके पैर को काट दीजिए, तोड़ दीजिए, ठीक है, इससे क्या होता है, संपत्ती कैसी हो जाती है, उसके मूल में कमी आजाती, वो मूल्लेवान संपत्ती थी, उसकी संपत्ती की मूल में क्या होगा, गिरावट आ जाए, जो चीज अब 10,000 की बिखनी थी, वो कोई 2000 की भी नहीं खरीदेगा, ठीक है, उसी तरीके से अगनी द्वारा रिष्टी, यानि आपकी संपत् चौथा है, चोरी, रात्रो ग्रिह भेदन, या रिष्टी, किसी घर, यानि या तंबू में किया जाता है, ठीक है, चोरी कहां कर रहे हैं, आप तंबू में कर रहे हैं, किसी घर में कर रहे हैं जो मानव के रहने के लिए आसाइथ है कोई ऐसी जगा है जहां पर मानव निवास कर रहा है और वहाँ पर आप इस तरह की चीज़ें करते हैं तो वहाँ पर क्या होगा इन परिश्थितियों में आप حमला बर की मृत्यू कारीध कर सकते हैं प्राप्त कर सकें 6 कंडीशन वहां पर ना है दारा एक्सो तीन में कौन-कौन सी कंडीशन है लूट करना रातोग्री वेदन अगनिद्वारा रिष्टी या चोरी अगनिद्वारा रिष्टी रातोग्री वेदन कहां पर करना किसी यान जल्यान तंबू जो मानव के निवास के लिए आसाइत हो या जहां पर मानव निवास करते रहे हो ठीक है धारा 103 क्लियर हो गए यह चलिए नेक्स देखते हैं धारा 104 और धारा 105 ठीक है धारा 104 कहती है आपकी मृत्यू से भिन कोई अपहान यानि जब आपकी संपत्ति पर कोई हमला किया जाता है उस समय आप मृत्यू से भिन कोई अपहान कारीत कर सकते हैं किसी वैक्ति की ठीक है और धारा 105 धारा 105 कहती है प् आत्मरक्षा संपत्ति की रक्षा में आत्मरक्षा का अधिकार कब प्रारंभ होगा और कब तक बना रहेगा तो कब प्रारंभ होगा जब तक जब आपके मन में इस बात की आसंका उत्पन हो गई कि यदि मैंने इस ब्यक्ति की हत्या नहीं कि इस ब्यक्ति को मारा नहीं तो य तो तब तक बना रहेगा जब तक ऐसी आसंका आपके मन में बनी रहती है। धारा 106 की हेडिंग डालीजे आप धारा 106 की हेडिंग क्या है कि घातक हमले के बिरुद्ध प्रतिरक्षा का आधिकार जिससे निर्दोष की मृत्य होना या निर्दोष को अपहानी होने की आसंका हो। उग्र भीड है उसके द्वारा आपके उपर हमला किया जा रहा है और यहाँ पर प्रतिरक्षा यदि आप करेंगे तो निश्चित है किसी निर्दोष व्यक्ति की जान जा सकती है। सपोस करिए आपके उपर दस बारा पंदरा बीस पत्चीस लोगों का एक जुन्ड जो है वो हमला करता है। वहाँ पर आपके हाँ में एक पिस्टल रहती है और आपको लगता है यदि मैंने अपनी रक्षा नहीं की तो यह भीड मुझे मार डालेगी। आप क्या करते हैं? आप उस पिस्टल से fire करते हैं और वो पिस्टल का fire जाके किसी बच्चे को लग जाता है जो उसी माब में सामिलता, उसी भीड में सामिलता, ओर उस से उस वेक्टिकी मृत्तिखी हो जाती है, यहां पर आप हत्या के लिए जिम्मेवार नहीं है, भले ही आपका धारा 106 तक हमने आत्मरक्षा के अधिकार को समाप्त कर दिया ठीक है एक चीज और मैं आपको बता देता हूं कि यदि कोई व्यक्ति आत्मरक्षा के अधिकार का प्रियोग करता है तो उस प्रियोग को उस अधिकार को साबित करने का भार भी जो है वो उसी व्यक्ति क के उपर रहता है जो व्यक्ति यह कहता है कि मैंने यह कार आत्मरक्षा के अधिकार के प्रियोग में किया है ठीक है जैसे मैंने कहा कि साब मैंने इस व्यक्ति की हत्या जो है वो आत्मरक्षा के अधिकार के प्रियोग में किया है तो मुझे ही यह साबित करना होगा क्योंकि जो व्यक्तिया कहता है कि यह ऐसी चीजें है तो positive का ही evidence दिया जाता है बेटा negative का evidence कभी संभाव नहीं है जैसे मैंने कहा कि मैं चोर नहीं हूँ तो मैं कैसे साबित करूँ का कि मैं चोर नहीं हूँ यदि कोई व्यक्तिया कह रहा है कि मैं चोर हूँ, तो भाईया आप साबित करो कि मैं हूँ ऐसा, क्योंकि positive का evidence, हाँ का evidence तो दिया जा सकता है, पर ना का evidence नहीं होता है, positive का evidence प्राबेबल है, संभव है, पर negative का evidence कभी भी संभव नहीं है, ठीक है, यहाँ पर मैंने आपको जो है, आज यह चौधी क्लास थी, यहाँ तक मैंने आपको right of private defense, IPC, CRPC में difference, प्रतिरक्षा, means साधारन अपवाद, और right of private defense जो है, वो समझा दिया है, अच्छी तरीके से clarify करा दिया है, अगर कोई चीज समझ में नहीं आएगी, वो जो है, वो सारी चीज़े हम आपको फिर से एक बार समझा देंगे, ठीक है आपके लिए class में इतना ही, बाकी की चीज़े नहीं, ठीक है, thank you